गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब। आज सुबह मैं थोड़ी जल्दी उठी 4 बजे, क्योंकि मेरी फ़्लाइट है 6 बजे और 6 बजे फ़्लाइट होने से हम 5:30 बजे या 5:15 बजे निकलते हैं घर से, तो हाँ 4 बजे उठना पड़ता है। ऐसे मेकअप करने में तो आधा घंटा ही लगता है, पर थोड़ा पहले उठती हूँ क्योंकि सुबह उठ के देखो ये पानी पी के थोड़ी देर फिर बैठे रहूँगी, फिर ब्रश करके चाय बना के आते आते ही 15-20 मिनट हो जाएगा, इसलिए थोड़ा टाइम पहले उठना ही बेटर है। And in aviation on time is late, actually before time is on time. पहले बहुत सारे अर्ली मॉर्निंग डिपार्चर्स हुआ करते थे। 2 फ्लाइट थे जो कि ऐसे 4:30 बजे डिपार्चर होता था, नहीं तो ऐसे 4 बजे, तो मुश्किल होता था बहुत ज़्यादा। हमें ना 1 घंटा पहले रिपोर्ट करनी होती थी और रात भर हम सो ही नहीं पाते थे एक्चुअली। पर अभी अच्छा हुआ कि 6 बजे से ही स्टार्ट होती है, एटलीस्ट 4 बजे तक आप सो सकते हो। ये देखो चाय बना के लेके आ गई मैं और कुछ गिराई यहाँ पे। मैं कोशिश करती हूँ कि अर्ली मॉर्निंग जब भी कोई फ़्लाइट के लिए रेडी हूँ तब आवाज़ कम करूँ जितना हो सके, क्योंकि पेनी और पेनी के डैडी सो रहे हैं, पर ऐसे मैं कुछ ना कुछ गिराती रहती हूँ, पता है। तो ये देखो अभी मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ मैं, और सुबह उठ के फेस ऐसे सूज जाता है ना, आँख फूल जाती है, होंठ फूल जाता है और फिर मेकअप करना पड़ता है उसके ऊपर। क्या ही करें, अभी इतना भी टाइम नहीं है कि मैं फेस रोलर वगैरह भी यूज़ करूँ। मेरे पास वो जेड रोलर और गुआसा सब कुछ है, पर पता नहीं क्यों स्किन केयर तो मैं कर लेती हूँ, पर वो सारी चीज़ यूज़ करने में मुझे बहुत ज़्यादा आलस आती है। इसलिए मैं आपको बोलूँगी ना, ऐसे बहुत लोगों को लगता है कि ये गुआसा, ये जेड रोलर वगैरह स्किन के लिए बहुत अच्छा है और हम खरीद लेते हैं पता है, पर एक्चुअली में उसको हर रोज़ यूज़ करना बहुत ही मुश्किल है। स्किन केयर तो फिर भी हम कर लेते हैं, पर वो सारे टूल्स यूज़ करने में बहुत ज़्यादा आलस आती है। जब नया नया खरीदोगे तब शायद आप करोगे 10-15 दिन के लिए, उसके बाद वो आपके वैनिटी में ऐसे पड़ा रहेगा। तो हाँ, अगर आप खरीदने के लिए सोच रहे हो ना तो सोच समझ कर खरीदना। अगर आप हर रोज़ यूज़ कर सकते हो, आप बहुत डेडिकेटेड हो उस चीज़ में, तो फिर खरीदना। हाँ, क्योंकि डेडिकेशन भी एक चीज़ है। अब मेरे में उस चीज़ के लिए डेडिकेशन नहीं है, बाकी सब चीज़ के लिए तो मैं बहुत डेडिकेटेड हूँ। अभी आपको नेल पेंट भी दिखा रही थी, देखो ये रेड नेल पेंट कितना अच्छा लग रहा है कैमरे में, पर बहुत ज़्यादा ब्राइट है पता है। चलो मेकअप कर लेती हूँ जल्दी जल्दी। आप लोग मुझे फाउंडेशन और कंसीलर के बारे में भी पूछ रहे थे, हमेशा मैं मेंशन करती हूँ पर फिर से एक बार बता देती हूँ। फाउंडेशन और कंसीलर मैं जो यूज़ करती हूँ वो है टू फेस्ड का Born This Way foundation in the shade golden beige. तो हाँ, फाउंडेशन लगाने के बाद देखो ये ब्लेंड कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा कॉन्टूर भी लगा लिया था एंड वेट ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड करती हूँ, फ्लॉलेस एकदम ब्लेंड हो जाती है सब कुछ। फिर कॉन्टूर को ब्लेंड करने के लिए थोड़ा सा एक ब्रश यूज़ किया और फिर जाके एक टिश्यू पेपर लेके ना मैं इसे डैप डैप करती हूँ ताकि जो एक्सेस मेकअप है वो निकल जाए। और उसके बाद मैं ब्लश ऑन लगाती हूँ और फिर ब्लश ऑन को ब्लेंड करके फिर लगाती हूँ लूज पाउडर। कोई लोग ब्लश ऑन को भी सेम टाइम पर लगा लेते हैं, मतलब जब फाउंडेशन, कंसीलर, ब्रॉन्जर और ये सारी चीज़ लगाते हैं, क्योंकि ऐसा बोला जाता है सारे जो क्रीम प्रोडक्ट्स है उसको अगर एक ही साथ लगा लोगे तो आपके फेस में एक ही लेयर ऑफ मेकअप होगी और वो ज़्यादा फ्लॉलेस दिखेगी, इंस्टेड ऑफ की फाउंडेशन के ऊपर कंसीलर, कंसीलर के ऊपर ब्रॉन्जर, ब्रॉन्जर के ऊपर ब्लश ऑन। तो कितनी लेयर हुई? 4 लेयर हो गई। पर अगर आप एक ही साथ लगा लेते हो तो बस एक ही लेयर होती है। तो हाँ, वैसे ही अब मेकअप करना अभी नेचुरल फिनिश वाला मेकअप जो है ना वो ज़्यादा ट्रेंड में है और मैं हमेशा से ही नेचुरल मेकअप के ही ज़्यादा फ़ैन थी। शुरू शुरू में जब मैं यहाँ पे ज्वाइन किया था तब थोड़ा ज़्यादा ऐसे मेकअप कर, ज़्यादा इन the sense थोड़ा लाउड करती थी क्योंकि नई थी, मुझे पता भी नहीं था। पर हाँ, धीरे धीरे करके मैं टोन डाउन किया उसको। अभी तो बहुत ही नेचुरल करने की कोशिश करती हूँ। कभी कभी जब काजल लगाती हूँ ना, शायद आपको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा मेकअप कर लिया, पर एक्चुअली काजल ऐसा ही चीज़ है ना, अगर आप अंडर आई में काजल लगाओगे ना तो आपका मेकअप जो है वो पता नहीं क्यों थोड़ा सा लाउड लगती है। पर हाँ, क्या ही करे, अभी काजल लगाना मैंडेट बोल दिया है, नहीं तो पहले मैं काजल नहीं लगाती थी। मैं अंडर आई में आई शेडो लगा के चली जाती थी और काजल मैं कहीं भी यूज़ नहीं करती थी। आईलाइनर लगाती थी और बाकी सारी चीज़ें मैं आई शेडो से करती थी, पर अभी लगाना ही पड़ता है थोड़ा सा। आज के मेकअप लुक भी बहुत ही सिंपल कर रही हूँ। ये देखो मेरा सिंपल सा मेकअप लुक, शायद बस थोड़ा सा लिपस्टिक लगाना बचा है, बाकी सब कुछ हो गया है। इयररिंग भी पहन लेती हूँ। और ये देखो लिपस्टिक में मैं अप्लाई कर रही हूँ ये वाला रेड शेड, और ये रेड शेड फेसेस कनाडा का है। आप मुझे फिर से पूछोगे उससे पहले मैं बता देती हूँ। This one is Faces Canada comfy matte pro lipstick in the shade 02 rust raisin. और ये शेड जो है बहुत ही ब्राइट रेड है। देखो आई मेकअप इतना सिंपल किया था मैंने, पर रेड लिपस्टिक की वजह से ऐसा लग रहा है कि कितना ही ज़्यादा मेकअप कर लिया। मुझे रेड लगाना ऐसे ज़्यादा पसंद नहीं है, पर क्या करें, अभी पिंक रेड ही लगा सकते हैं। कोरल शेड भी लगा सकते हैं, पर कोरल मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है। और देखो ऐसे मैं तुरंत जाती हूँ और आपको दिखता है कि तुरंत ही वापस आ गई ना, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हाँ, तो हाँ, मैं गई थी आज हैदराबाद, और हैदराबाद जाने में ऐसे 2 घंटा लगता है, तो 2 घंटा जाने में, 2 घंटा आने में, और एयरपोर्ट में 1 घंटा जाने से पहले और 1 घंटा आने के बाद। And let's remove makeup now. और ये देखो रेड लिपस्टिक लगाने के बाद कैसे लगते हैं हम। मैं तो शॉक हो गई थी जब ऐसे कैमरे में जो एक मॉनिटर होती है जहाँ पे हम मॉनिटर कर सकते हैं कि क्या रिकॉर्ड कर रहे हैं, और वो मेरे तरफ किया हुआ होता है, मैं देखती रहती हूँ उसमें कि सब कुछ सही से रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं। <laughs> मैं ही देखकर डर गई थी, आप डरना मत था। तो देखो अभी मेकअप रिमूव करके आ गई हूँ। पहले खाना खा लेते हैं, पेनी के डैडी भी हैं तो दोनों एक साथ खाना खा लेंगे। और हाँ, जब भी एक साथ खाना खाने से ना बेटर है, नहीं तो मैं थोड़ा लेट कर देती हूँ, काम करती हूँ मोस्टली। पेनी के डैडी जब निकल जाते हैं ना, मैं यूट्यूब के काम करती हूँ उसके बाद। और क्या होता है कि काम में जब ऐसा होता है कि कोई काम बीच में ऐसे छोड़ के मुझे कुछ और करना पसंद नहीं है, तो मैं थोड़ा सा ऐसे पुश करती हूँ, ठीक है और आधा घंटा लगेगा, हाफ एन आवर में हो जाएगा, हाफ एन आवर में हो जाएगा, उसके बाद खाना खाऊंगी। और हाफ एन आवर हाफ एन hour करते करते कभी 1-1.5 घंटा हो जाती है और खाना थोड़ा सा लेट हो जाता है खाने में। और जैसे कि आप देखते हो कि मैं ब्रेकफास्ट तो करती नहीं हूँ, तो मेरे लिए लंच बहुत इंपॉर्टेंट है और दिन में ये पहला खाना है वो अच्छे से खानी चाहिए और थोड़ा जल्दी भी खाना चाहिए। और ये अच्छी आदत नहीं है, पता है कि ब्रेकफास्ट स्किप करो, ऐसा आदत मेरा कभी भी नहीं था। मैं जब घर पे थी, मतलब मैं जब ससुराल भी आई थी, वहाँ पे भी ब्रेकफास्ट खाने का तो एक अलग ही मतलब वो है, ब्रेकफास्ट के लिए अलग चीज़ें बनते हैं, मेरी सास बनाएगी, सबको बुलाएगी, हम सब एक साथ बैठेंगे, खाना खाएंगे। हमारे घर पे भी ऐसा था। पर हाँ, पापा क्योंकि बिजनेस में थे हमेशा से ही, तो ब्रेकफास्ट के टाइम पर पापा नहीं रहते थे, पर लंच में या डिनर में तो होते ही थे पापा। तो हमारा एक रूल था कि हम एक मील तो साथ में खाएंगे फैमिली वाले सब कोई। पर मेरे ससुराल में ऐसे है कि ब्रेकफास्ट के टाइम पर हम सब एक साथ होते थे। मेरे हस्बैंड निकलते थे कुछ 10 साढ़े 10 बजे तक, तो हम ब्रेकफास्ट खाते थे एक साथ सब कोई। उस समय मेरे ननद भी रहते थे हमारे घर पे, और उनकी छोटी सी एक बेटी भी थी, मतलब छोटी थी तब, अभी तो बड़ी हो गई है। मैं जब शादी करके आई थी आज से 7 साढ़े 7 साल पहले, तो तब बहुत ही छोटी थी वो, ऐसे 2.5-3 साल की थी। अभी सोचो वो 10 साल की हो गई है। तो हाँ, कभी कभी याद आता है जब मैं ऐसे अकेली सोचती हूँ ना, ब्रेकफास्ट के टाइम पर ब्रेकफास्ट नहीं करती हूँ, या मेरी सास कॉल करती हैं, बोलती हैं कि कुछ खाई तुम अभी तक, खाए नहीं तुम अभी, सुबह कुछ खाया करो। मम्मी तो बोलती ही है, पर मेरी सास भी बोलती है। अभी मैं सास को कॉल की थी मैं, और मैं बोल रही थी कि आप आ जाओ, कोई चीज़ लेके आए हैं जो मेरे को तो टाइम नहीं होगा जाने का, छुट्टी ही नहीं है, और मुझे एक बार तो घर भी जाना पड़ेगा, मतलब मेरे घर, क्योंकि पापा की दुकान आपको भी नहीं दिखाए थे, और पापा बार बार बोल रहे हैं कि नए दुकान बने हैं, तुम एक बार भी नहीं आई, एक बार आ जाओ, एक बार आ जाओ। तो 2 दिन छुट्टी मिलेगा तो पहले तो मुझे घर जाना पड़ेगा, फिर मैं ससुराल जाऊंगी। तो उससे पहले मैं सोच रही थी जो चीज़ें मैं लेके आई हूँ ना, वो मैं भेज दूंगी, ताकि मेरे ननद को, उनके बेटी और भी जिनके लिए लेके आई वो सबको दे दे, क्योंकि मैं कब जाऊंगी पता ही नहीं है। ऐसा ही होता है, पता है। और अभी देखो खाना खा के मैं सो भी गई थी, उठी शाम को थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ जब भी ऐसे सुबह फ्लाइट करती हूँ तो। और सुबह फ्लाइट करना इसीलिए मुझे ज़्यादा पसंद है क्योंकि सुबह फ्लाइट करने से ना देखो अभी थोड़ा सा नैप भी ले लिया, और फिर अभी काम वाम करके फिर रात को टाइम पर सो भी जाऊँगी, और सुबह अगर फिर से फ़्लाइट भी है तो 5 साढ़े 5 बजे उठ भी जाऊँगी, तो वो अच्छी आदत है। और पेनी मेरे साथ नहीं सो रही है, और आप देखे होंगे सोफे में मैं कुछ बिछा रही थी, तो वो ऑयल क्लॉथ जैसा है, ऐसे तो ऊपर से सॉफ्ट है, नीचे से ऐसा है कि वो कोई भी ऐसे लिक्विड सोक नहीं करेगा। तो हाँ, पेनी को पीरियड हुई है, और शायद आप लोग पूछोगे, कोई कोई अगर नहीं पता होगा तो आपको, कि डॉग्स को भी पीरियड होता है। तो हाँ, फीमेल डॉग्स को पीरियड होती है हर 6 महीने में। पेनी को 6 महीने में तो नहीं हुई, पर 7-8 महीने में होता है एक बार पीरियड। लास्ट टाइम जब हुआ था तब I think दिसंबर में हुई थी, और अभी फिर से हुआ अगस्त में, तो हाँ 7-8 महीने में ही हुआ। और ये ड्रैगन फ्रूट्स ऑर्डर किए थे बिग बास्केट से, और ये जो प्लास्टिक का ये बॉक्स में देते हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा वेस्ट लगता है मुझे। एक में भी 2 जा सकता था, पर फिर भी 3-3 दिया है। मैं उसको रख रही थी एक जगह, कोई पेड़ वेड़ लगाने के लिए यूज़ करूँगी। बहुत ज़्यादा ऐसे लगता है कि बहुत ज़्यादा ट्रैश क्रिएट कर रहे हैं हम लोग सीरियसली, इसीलिए ऑनलाइन मंगवाना मुझे पसंद नहीं आता। कभी कभी हर चीज़ बॉक्स बॉक्स में देते हैं, और ऐसा होना चाहिए कि मतलब बॉक्स से लेके हम बॉक्स उनको रिटर्न कर देना, ऐसा भी पॉलिसी होना चाहिए ताकि उसको रीयूज़ कर पाए, पर ऐसा पॉलिसी नहीं है। और पेनी के डैडी नहीं दिखेंगे आज आपको, क्योंकि वो जो सुबह निकल गए हैं ना, वो घर गए हैं, मतलब अपनी मम्मी को देखने के लिए। जब भी मेरे को टाइम नहीं होता है मैं भी उनको बोलती हूँ कि एक बार आप चले जाइए, क्योंकि हाँ उनके पास उनका बिजनेस है, तो वो शाम को मतलब अपने ऑफिस से निकल के चले जाते हैं और फिर नेक्स्ट डे काम वाम वहाँ पे भी होते हैं कुछ, उनके भी वहाँ पे भी कस्टमर्स है तो वहाँ पे काम भी हो जाता है, फिर मम्मी के साथ भी मिल लेते हैं, घर भी देख लेते हैं, फिर आप वापस आ जाते हैं। तो इस बार शायद वो 1-2 दिन रहेंगे, जैसे मैं जाके 1-2 दिन रहती हूँ। तो आज से लेके कल और परसों तक मैं और पेनी अकेले रहेंगे। पेनी को पीरियड हुई है तो वो थोड़ा सा क्रैंकी हो गई है। It is just exactly like human beings, वो भी बहुत ज़्यादा क्रैंकी हो जाती है हमारे तरह, मूड स्विंग होता है उसको और कुछ भी बोलो तो गुस्सा करती है और उसको जहाँ सोना है उसको वहीं सोने देना पड़ेगा, आप उसको कुछ भी नहीं बोल सकते। खाना है तो खाएगी, नहीं खाना है तो नहीं खाएगी, मन मर्जी करेगी मतलब। तो हाँ, मैं कुछ बोलती नहीं हूँ क्योंकि I totally can understand, उस समय बहुत ही ज़्यादा से पेट में दर्द होती है, कुछ भी करने का मन नहीं करता है। तो हाँ, अभी सोफे में ही सोई थी मैं, दोपहर को जब सोई थी तब उसको लेके नहीं गई, आप देखे होंगे। पता नहीं रात को मेरे साथ सोएगी कि कहाँ क्या करेगी। मेरे साथ सोना चाहती है तो फिर वो ऑयल क्लॉथ लेके बिस्तर में बिछाना पड़ेगा। और अभी मैं ना रात को फ्रूट्स खा के ही सो जाऊंगी, ऐसा ही सोच रही हूँ। वैसे तो इस समय गुआवा भी मिलती है पर मेरे पास एप्पल्स और ड्रैगन फ्रूट ही है, तो यही दोनों काट लेती हूँ मैं। और ड्रैगन फ्रूट का कलर देखो, ये कलर देख के ही मैं खुश हो जाती हूँ, इतना अच्छा एक bright pink, I mean pink नहीं, क्या बोलते हैं इसको, रेडिश पिंक कलर। इस कलर को एग्जैक्टली क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, पर बहुत ही सुंदर कलर है। एक आती है इंडियन वाला वर्जन जिसका कलर होता है सफ़ेद, तो बाहर का तो रेडी है पर जब काटोगे ना तो वो सफ़ेद कलर के होते हैं। और एक आती है ये इम्पोर्टेड है शायद, और इसका कलर ऐसा रेड कलर का है, बहुत ही अच्छा है ये कलर। और खाने में ना ये थोड़ा ज़्यादा स्वीट है as compare to the other one. I mean sweet ऐसे तो स्वीट नहीं लगेगा आपको, पर जो दूसरा वाला है ना सफ़ेद वाला वाइट कलर का, वो बिल्कुल भी ऐसे टेस्टलेस लगता है मुझे तो, पर इसमें थोड़ा सा हिंट ऑफ स्वीट है। तो हाँ, I like this one more than the white one. हाँ, तो इसका दो बोला जाता है, ऐसे red flesh and white flesh. तो हाँ, एप्पल और ड्रैगन फ्रूट खा के ही मैं सो जाऊंगी। जब अकेली रहती हूँ ना, मुझे कुछ चीज़ें अच्छे लगते हैं कि मैं अपने हिसाब से सब कुछ करती हूँ। स्पेशली खाने पीने में ना मैं बहुत हेल्दी खाती हूँ जब मैं अकेली रहती हूँ। एक तो खुद के लिए इतना तामझाम करके बनाने का मन नहीं करता है और उसके चक्कर में मैं ऐसे बॉइल्ड चीज़ें खा लेती हूँ। राइस के साथ भी अंडा या कोई सब्जी है जैसे कद्दू हो गई या टमाटर ऐसे बॉइल्ड कर लेती हूँ, फिर उसको स्मैश करके उसके साथ घी नमक मिला के ही मैं खाना खा लेती हूँ। और रात को देखो फ्रूट्स खा के सो गई। तो अगर मैं अकेली रहूँ और ऐसे खाती रहूँ तो मैं और हेल्दी बन जाऊँगी और मेरे स्किन और चमकेंगे। पर हाँ, मतलब फैमिली के साथ रहने से मुश्किल ये होता है कि उन लोगों को ऐसे खाना नहीं पसंद है। मुझे जैसे ऐसे ब्लंट खाना, ऐसे बॉइल्ड खाना मेरे को चलता है। मेरे को तो प्रॉब्लम होती है ज़्यादा ऑयल के साथ खाना जब बनाते हैं उसमें मसाला डाल के। तो जब आंटी बनाती है ना, एक नई आंटी अभी है बना रही है कुछ 10-15 दिन से, और वो थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डालती है। शायद उनको लगता है कि ऑयल ज़्यादा डालने से टेस्ट बेटर होगा, पर मैंने मना किया है कि टेस्ट का ज़रूरत नहीं है, आप ऑयल और मसाला कम डालो। अभी देखो आ गए हैं हम दोनों और पेनी सो रही है मेरे पास क्योंकि मैं उसके साथ ही सोऊंगी रात को, नहीं तो ना बुलाएगी फिर मुश्किल हो जाएगा मेरे को। नींद एक बार खुल जाती है तो मुश्किल होता है फिर से नींद आना। बेटर कि मैं यहाँ पे इसको बिछा दिया और एक साइड में सुला दूंगी। पेनी का एक प्रॉब्लम यह है कि एक तरफ और एक ही जगह पर सोती नहीं है ना, रात भर घूमती रहती है, कभी इधर कभी उधर, कभी नीचे की तरफ चली जाती है, कभी ऊपर की तरफ आ जाती है। पर आज तो इसको यहीं पे सोना पड़ेगा तो मुझे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और बाहर भी दरवाज़ा लॉक कर दिया, मेरे हस्बैंड 3-4 बार कॉल करके मुझे पूछे दरवाज़ा बंद किए, दरवाज़ा बंद किए, गैस बंद किया, सब कुछ बंद कर दिया। और अभी मैं थोड़ा सा नेल पेंट लगा लेती हूँ क्योंकि कल सुबह भी मेरी फ़्लाइट है। और हाँ, अभी फ़्लाइट के लिए हर रोज़ नेल पेंट लगाना पड़ता है। रेड वाला ही लगा रही हूँ क्योंकि ये कलर ब्राइट है, पर फिर भी मुझे पसंद आया। जो पिंक कलर का ही खरीदी ना मैं फेसेस कनाडा का, वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया मुझे, तो ये रेड वाला ही लगा रही हूँ मैं आज। और लगाने के बाद थोड़ा सा 5-6 मिनट वेट करना पड़ेगा। उतने में मैं पेनी का मसाज कर रही थी देखो, और इधर से फिर उधर जाके सो रही थी, इसीलिए मैं फिर ऑयल क्लॉथ को इधर से उधर शिफ्ट कर दिया, तो मैं इधर सो जाऊँगी। और देखो मसाज करने के बाद अभी महारानी सो गई है, मैं भी सो जाती हूँ। चलो आपके साथ मैं फिर से नए vlog में मिलूँगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखना। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। Bye bye guys, take care.